ये यारसा गुंबा है, ये सोने से भी ज़ादा महेंगा है यारसा गुंबा, caterapillor की भफून्द यानी फंगस है ये तब बनता है जब मिट्टी में मौजूद फंगस, caterapillor पर हमला करके उसे मार देता है ये दुनिया का सबसे महेंगा medical फंगस है कई लोग ये भी मानते हैं कि इससे कैंसर, अस्थमा और नपुनसक्ता का इलाज संभव है एक किलो यार सागुमबा एक लाख डॉलर यानि करीब 65 लाख रुपए तक पितता है ये कटरपिलक, भारत, नेपाल, भूटान और तिब्बत के उन इलाखों में मिलता है जो कि हिमाले की गोद में है ये तीन से पांच किलो मीटर की उचाई वाले इलाखों पर पाये जाते है पिछले पांच सालों से कर्मा लामा, यार सागुमबा का व्यापार कर रही है दूर दरासे गोर्खा, धादिंग, लामगुन जिले से लोग यहां यार सागुमबा की तलाश में आते रहते हैं मई और जून के महिने में हजारों नेपाली लोग यार सागुमबा की तलाश में पहाडों का रुख करते हैं जिससे यहां के गाउं खाली हो जाते हैं, लेकिन इतनी उचाई पर काम करना हतरे से कटाई खाली नहीं कर्म जैसे व्यापारी हर दूसरे दिन इन फंगस की तलाश में चड़ाई करते हैं एक यार सागुमबा इनको करीब 280 से 300 रुपए के आसपास परता है इसके बाद इसे अंतराश्ट्री बाजार जैसे की चीन, सिंगापूर, अमरीका, ब्रिटेन, जापान, कोरिया, म्यामार और थाइलेंड पहुंचाया जाता है इसके बाद इसकी कीमत करीब 7000 रुपए 30 ग्राम तक आ पहुंचती है जानकारों का मानना है कि ग्लोबल वार्मिंग और बेहत बढ़ती मांग के चलते इसकी पैदावार पर असर पड़ा है पहले तो बहुत मिल दे, कपी तो 100 भी मिल दे एक दिन में पर आज कपी 2 मिल दे, 20 भी मिल दे, कपी खाली भी जाता है एक अनुमान के मुताबिक इन किसानों की सालाना आये का 56 फीस्दी हिस्सा यार सागुंबा बेचने से आता है इसका हर टुकड़ा इनके लिए खुशी, उम्मीद और बहतर भविश्य की गारंटी लाता है अब दिन ठल चुका है लेकिन यार सागुंबा की तलाश जारी रहेगी अब दिन ठल चुका है